By M. S. Ali.
Students, मैं Miss Ali and you are watching Miracle Unique classes, जहां आप सीखते हो इंग्लिश थ्रू हिंदी, वो भी बिल्कुल डिफरेंट वे से। आज की इस वीडियो में हम फिर से बात करने वाले हैं 10 ऐसे शब्दों की जो कि अक्सर मिस प्रोनाउंस किए जाते हैं। मैं उन 10 शब्दों की बात करूंगा जिन्हें आप गलत बोलते हो या आप बहुत पहले से गलत बोलते आ रहे हो। आज तो बोल रहे हो वो आपकी गलती नहीं है, लेकिन आप फ्यूचर में भी गलत बोलोगे, है ना, ये गलत है। तो मैं नहीं चाहूँगा कि आप फ्यूचर में उन शब्दों को गलत बोलो, बल्कि आप अपनी गलतियों को यहीं पे सुधार लो, क्योंकि आप जानते हो कि आप जिस समाज में रह रहे हो उस समाज में इंग्लिश का प्रचलन कितना ज़्यादा, कितनी तेज़ी से बढ़ती चली जा रही है। तो आपको अपडेट होना पड़ेगा ज़माने के साथ। आपकी प्रोनाउंसिएशन अच्छी होनी चाहिए, आपके उच्चारण सही होने चाहिए, ताकि आप अपने आप को प्रूव कर सको कि हम भी एजुकेटेड हैं, और सिर्फ एजुकेटेड नहीं बल्कि हम हाईली एजुकेटेड हैं। क्योंकि हाईली एजुकेटेड होने की पहचान आपकी वाणी से होती है, आपकी बिहेवियर से होती है, आपकी कम्युनिकेशन स्किल से होती है, आपके बोलने के तरीके से होती है। तो मैं चाहता हूं कि आप अपनी कम्युनिकेशन स्किल्स को बहुत ही ज़्यादा ग्रो करो, बहुत ही ज़्यादा डेवलप करो। लेकिन डेवलप करने के लिए आपको सबसे पहले आपके प्रोनाउंसिएशन की ज़रूरत है। आप जिन शब्दों को उच्चारित करते हो, जिन शब्दों का आप उच्चारण करते हो, किस तरह से करते हो, कितना करेक्ट करते हो, किस हद तक आप सही करते हो, ये चीज़ बहुत ही इंपॉर्टेंट है। सो डियर स्टूडेंट्स, चलो हम बात करते हैं 10 ऐसे शब्दों की जो कि अक्सर लोग मिस प्रोनाउंस करते हैं। हमारा सबसे पहला वर्ड जो है वो है V O L U M E. आप बोलोगे V O L U M E, लेकिन वो भी नहीं है। मैं कई वीडियो में आपको बता चुका हूँ कि वो वी है, V O L U M E. 98% लोग क्या बोलते हो आप लोग? वॉल्यूम। बिल्कुल गलत बोलते हो भाई, वॉल्यूम नहीं होता है ना, क्योंकि पहले बता चुका हूँ कि भी से भ नहीं होता है, वह होता है। तो अगर वी से वह भी बोलते हो तो आप वॉल्यूम बोलोगे, वॉल्यूम, जो कि वो भी गलत है। आपको कहना होगा वॉल्यूम, वॉल्यूम, वो आधा ल, यू और फिर म, वॉल्यूम। तो आगे से आप याद रखना कि V O L U M E volume नहीं है, वो है वॉल्यूम। नेक्स्ट वर्ड की बात करते हैं, वो है M E D I C I N E, वही जिसका अर्थ होता है दवा। आप क्या प्रोनाउंस करते हो? मेडिसिन या मेडिसिन, लेकिन आप दोनों तरीके से अगर प्रोनाउंस करते हो तो गलत करते हो। आपको करना होगा मेडिसिन। आप एम ई को मैं बनाओगे और डी के बाद वाला जो आई है वो साइलेंट हो जाता है, तभी तो आप एम ई डी मैड और C I N E sin, medicine. तो इस तरीके से आपको बोलना होगा मेडिसिन, न कि मेडिसिन या मेडिसिन, वो आपका बिल्कुल गलत उच्चारण है। तो आगे से मैं उम्मीद करता हूं कि आप उसे मेडिसिन या मेडिसिन ना बोलोगे, आप मेडिसिन बोलोगे और वॉल्यूम बोलोगे, वॉल्यूम ना बोलोगे। अब नेक्स्ट वर्ड की बात करते हैं, वो है C A P A C I T Y. बहुत ही ज़्यादा फेमस वर्ड है, बहुत ज़्यादा इस्तेमाल किया जाता है और आप इसको बोलते हो capacity. C A P A C I T Y. भाई मेरे, पहले आप मेरे को ये बता दो कि पी के बाद आई कहाँ है कि आप कैपेसिटी बोलते हो, है ना। पी के बाद तो ए है, तो उसे आप कैपेसिटी नहीं बोलोगे, उसे आप बोलोगे कैपेसिटी, है ना, कैपेसिटी। और कैपेसिटी नहीं, बल्कि मैंने आपको <laughs> बाई मिस्टेक से कैपेसिटी बता दिया है, वो है कैपेसिटी, है ना, उसके लिए सॉरी, वो है capacity, C A P A C I T Y, क्या बोलोगे? कैपेसिटी। कैपेसिटी या कैपेसिटी वो नहीं है, बल्कि वो है कैपेसिटी। तो याद रहे, आगे से आप फ्यूचर में कैपेसिटी या कैपेसिटी न बोल के आपको बोलना होगा कैपेसिटी। नेक्स्ट वर्ड की बात करते हैं, वो है हमारा G O V E R N M E N T. पहले बता दूं कि इसमें एन साइलेंट रहता है, ये गवर्नमेंट नहीं है और ना ही गवर्नमेंट है, ये है गवर्नमेंट, गवर्नमेंट। फिर से एक बार G O V E R N M E N T, क्या है ये? गवर्नमेंट। आप गवर्नमेंट नहीं बोलोगे, आगे से याद रहे, फ्यूचर में ये गलती आपसे ना हो, गवर्नमेंट। आप जो गलतियां अभी कर रहे हो, प्रेजेंट टाइम में कर रहे हो, ये कोई मायने नहीं रखता, लेकिन आप फ्यूचर टाइम में भी, भविष्य में भी अगर ये गलती आप करते हो पढ़े लिखे लोगों के साथ या जो लोग हाईली एजुकेटेड हैं, तो वो समझ बैठेंगे कि भाई आपको उतनी अच्छी इंग्लिश की नॉलेज नहीं है या फिर आप उतने पढ़े लिखे नहीं हैं। क्योंकि पहले आपको मैं बता चुका हूँ कि आजकल पढ़े लिखे लोगों की पहचान उनकी इंग्लिश से हो रही है। सो आपकी इंग्लिश अच्छी होनी चाहिए ना, तभी तो आप अपना इंप्रेशन जमा सकोगे, तभी तो आप अपनी पहचान दूसरों से अलग कर सकोगे या ये साबित कर सकोगे कि भाई हम भी हाईली एजुकेटेड हैं, हम भी बहुत पढ़े लिखे हैं। नेक्स्ट वर्ड की बात करते हैं, वो है हमारा H A N D K E R C H I E F. क्या बोलते हो आप? हैंडकरचिफ। बिल्कुल गलत बोलते हो, वो हैंडकरचिफ नहीं है, वो है हैंकरचिफ, क्योंकि इसमें डी जो है ना वो साइलेंट रहता है। तो आगे से याद रहे, उसमें डी को साइलेंट करोगे आप और बोलोगे हैंकरचिफ, जिसे हिंदी में रुमाल कहते हैं। तो रुमाल के लिए जो आप हैंडकरचिफ का यूज़ करते हो वो हैंडकरचिफ नहीं है, वो है हैंकरचिफ। तो अगले बार से उम्मीद करता हूँ आप ये गलती न करोगे। अब नेक्स्ट वर्ड की बात करते हैं, वो भी बहुत ही फेमस वर्ड है, वो हमारा वर्ड है H A N D S O M E. क्या बोलते हो? हैंडसम। बिल्कुल गलत, आपको हैंडसम फ्यूचर में नहीं कहना है। अभी से पहले पास्ट में आप बोल रहे थे, प्रेजेंट तक आप बोल रहे थे, ठीक है, लेकिन आप फ्यूचर में ना बोलोगे, मैं पूरी उम्मीद करता हूँ। वो है आपका हैंडसम। उसमें भी आप डी को साइलेंट कर लेते हो, उसे आप हैंडसम कहोगे, हैंडसम आपको बिल्कुल नहीं कहना है। नेक्स्ट वर्ड की बात करते हैं, बहुत ही ज़्यादा इस्तेमाल होने वाला वर्ड है plumber, P L U M B E R. क्या है? प्लम्बर। बिल्कुल गलत, वो प्लम्बर नहीं है, that is plumber, that is plumber, यानी वो प्लमर है। पता है क्यों? क्योंकि उसमें बी साइलेंट है। रूल क्या बोलता है साइलेंट का, कि किसी भी शब्द में बी से पहले एम आया हुआ हो, यानी किसी भी शब्द में एम भी आया हुआ हो, तो आप उसमें बी को साइलेंट कर लेते हो। जैसे कि सी ओ एम बी कॉम्ब नहीं बोलते, कम बोलते हो या कॉम बोलते हो। डी यू एम बी को क्या बोलते हो? डम्ब नहीं बोलते, डम बोलते हो। T H U M B को क्या बोलते हो? थम्ब नहीं बोलते, थम बोलते हो।
उसी प्रकार से ये भी है प्लमर, न कि प्लम्बर, है ना। जैसे कि आप लिख देखते हो ना कि जैसे कि थंबनेल जो हम लोग बोलते हैं, थंबनेल, हम लोग थंबनेल क्यों बोलते हैं? उसमें तो बी रहता है ना, तो फिर बी को थंबनेल ऐसा बोलना चाहिए था, तो क्यों नहीं बोलते हैं हम? क्योंकि उसमें भी बी साइलेंट है, थंबनेल। वैसे ही ये वाला है हमारा प्लमर। तो आगे से आप बोलना कि प्लमर का काम करता हूँ मैं, या चलो भाई प्लमर को बुलाओ, नल वल ठीक कराना है मुझे, तो वो प्लमर है, प्लम्बर नहीं है। नेक्स्ट वर्ड की बात करते हैं ओ एन एल वाई। बहुत ही छोटा वर्ड है, बहुत ही ज़्यादा प्रचलित वर्ड है, जिसको हम लोग कहते हैं ओनली। मैंने भी कई सालों तक इसे ओनली बोला था, लेकिन इसमें ओ की मात्रा नहीं है, इसमें ओ की मात्रा है, ओनली। ओनली नहीं है ये, ये है ओनली। तो आगे से याद रहे, ये है ओनली, न कि ओनली। नेक्स्ट वर्ड की बात करते हैं, वो है बी ई ए आर। क्या बोलते हो आप? बियर। तो कुछ हद तक तो ठीक बोलते हो आप बियर, ऐसा नहीं है कि आप पूरी तरह से गलत बोलते हो, बियर भी ठीक है, लेकिन उसे हम बेयर भी बोलते हैं, बेयर। अब क्यों और कैसे मैं आपको बताता हूँ। बियर के दो मतलब होते हैं, यानी बेयर के दो मतलब होते हैं। एक होता है सहना या बर्दाश्त करना, है ना, और दूसरा होता है भालू या रिच। तो जब भालू या रिच के सेंस में हो तो आप उसे बियर कहोगे तो गलत नहीं है, लेकिन सहना या बर्दाश्त करने के सेंस में अगर आप उसे बियर कहते हो तो ये आपकी बहुत ही बड़ी मिस्टेक कहलाएगी। वहाँ पर आपको बोलना होगा बेयर, याद रहे, आपको क्या बोलना होगा? बेयर। जैसे कि एक एक्स्ट्रा जानकारी आपको मैं दे दूँ, M I N U T E को क्या बोलते हैं? M I N U T E minute बोलते हैं ना। लेकिन अगर मैं कहूँ कि इसको माइन्यूट भी बोलते हैं तब तो आप कंफ्यूज हो जाओगे ना। अब क्यों बोलते हैं बताता हूँ आपको। M I N U T E के दो मतलब होते हैं, एक होता है सूक्ष्म, एक होता है मिनट। तो मिनट का मतलब जब मिनट हो तो आप उसे मिनट ही बोलोगे, M I N U T E को आप मिनट ही बोलोगे। लेकिन जब उसका अर्थ सूक्ष्म हो, बारीक हो, तो आप उसे माइन्यूट बोलोगे। तो ऐसे बहुत सारे शब्द हैं, इस पर भी मैं आपको वीडियो दे चुका हूँ, है ना। अब सबसे अंत की बात करें हम, डब्ल्यू ई ए आर, क्या बोलते हो? वियर। बिल्कुल गलत, ये वियर नहीं है, ये वेयर है। डब्ल्यू ई आर ई, वही where, W H E R E, उसे भी वेयर बोलते हैं और इसे भी वेयर ही बोलते हैं। अगर आप उसको ब्रिटिश को फॉलो करके बोलते हो तो आप उसको वेयर नहीं बोलोगे, W H E A R को, उसे आप बोलते हो W H E R E को वेयर, क्योंकि उसमें आर को साइलेंट कर लेते हैं। इस पर भी मैंने आपको बताया था, अमेरिकन इंग्लिश और ब्रिटिश इंग्लिश के बारे में आपको समझाया था कि किसी भी शब्द में आर से पहले वोवेल आता है तो वहाँ पर आर को साइलेंट कर लिया जाता है, तो उसे वेयर बोलेंगे। और तब इस सिचुएशन में अगर ब्रिटिश को फॉलो करते हैं नेटिव को, तो हमें यहाँ भी इसको वेयर ही बोलना होगा, नहीं तो हम लोग कच्ची भाषा में क्या बोलते हैं, र बोल देते हैं, जैसे कि वेयर, है ना। तो आप वेयर बोलते हो तो ठीक है, वो अमेरिकन बोलते हो, लेकिन पूरी तरह से अमेरिकन नहीं बोलते। अगर अमेरिकन बोलते आप पूरी तरह से तो आपको कहते वेयर, वेयर, है ना, टीचर, सिंगर, यानी आर को आप तालू में सटा करके अपनी जुबां को आप उसको साउंड करते, यानी आप उसको उच्चारित करते। सो डियर स्टूडेंट्स, ये थे 10 ऐसे शब्द जो कि अक्सर मिस प्रोनाउंस किए जाते हैं। मैंने आपसे वादा किया है कि मैं मिस प्रोनाउंसिएशन के बहुत सारे पार्ट्स आपको दूंगा, तो ये छठा पार्ट है और मैं 10 पार्ट आपको दूंगा, 10 के बाद भी दूंगा, लेकिन 10 तक बना करके थोड़ा स्टॉप हो जाता हूँ। कुछ नई वीडियोज आपको दूंगा, कुछ अलग प्रकार के दूंगा, क्योंकि एक ही प्रकार की वीडियो देख करके आप भी पक रहे होगे। सो आप मुझे कॉमेंट के जरिए बताना कि आपको ये वीडियो कैसी लगी। मिलेंगे हम नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care to all the students, all my friends.